पिता का स्कूल छोड़ घीरो बनने चले थे राजकुमार हिरानी बीच में ही कोर्स बदल बन गए निर्देशक राजकुमार हिरानी बलिवुड के उन निर्देशकों में गीने जाते हैं जिनकी बनाई हर फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित होती है उन्होंने अभी तक कुल पाँच फिल्मों का निर्देशन किया है इन पाँचों फिल्मों ने न केवल दर्शकों के दिलों की जीता बलकी बॉक्स ओफिस के कई रिकॉर्ड तोड़े राजकुमार हिरानी ने बहुतों को फिल्म निर्देशन की परिभाशा सिखाई उनकी बनाई हर फिल्म ने नए रिकॉर्ड बना दिये वह 20 नवंबर को अपना जन्विन मनाते हैं राजकुमार हिरानी के पिता सिंध अब पाकिस्तान के रहने वाले थे जो की एक टाइप इंग स्कूल चलाते थे वो बंटवारे के बाद भारत आ गए लेकिन राजकुमार हिरानी ने पापा का काम न कर कुछ बड़ा करने की ठानी हुई थी थेटर की तरफ उनका रुजहान हुआ उन्होंने फिल्म अन्ट टेलीविजन इंस्टिट पूने में दा खेला लिया हीरो बनने के इरादे से लेकिन पढ़ते हुए ही इरादा बदल गया और वो कोर्स बदल निर्देशन में आ गए 1993 में फिल्मों की तरफ रुख किया वो विग्यापनों के लिए काम करते रहे 1994 में 1994 से लव स्टोरी और 1998 में करीब के प्रोमो के लिए काम किया 2000 में मिशन कश्मीर और 2001 में तेरे लिए के लिए इडिटिंग की लेकिन उनका असली सफर 2003 में शुरू हुआ उनके नर्देशन में बनी पहली फिल्म मुना भाई MBBS आई संजे दत और अरशद वार्सी की मुखें भुमिकाओं वाली इस फिल्म ने काम्याबी के जंडे गार दिये राजकुमार हिरानी पहली ही फिल्म से छा गए उनकी इस फिल्म को कई अवार्ड मिले तीन साल बार 2006 में राजकुमार हिरानी मुन्ना भाई MBBS का अगला भाग लगे रहो मुना भाई लेकर आए एक बार फिर संजे दत और अरशद वार्सी की जोड़ी आई और राजकुमार हिरानी ने जबरदस्त काम्याबी हासिल की ये फिल्म मुन्ना भाई MBBS से भी बहुत ज्यादा हिट हुई इसके बाद राजकुमार हिरानी तीन साल बाद लोटे और साल 2009 में फिल्म Three Idiots लेकर आए इस फिल्म को हिंदी सिनिमा की सबसे शांदार फिल्मों में से एक माला जाता है फिल्म ने कमाई के रिकॉर्ड तोड़े और समीक्षकों ने भी खूब सराहा Three Idiots के बाद राजकुमार हिरानी ने अपने चाहने वालों को लंबा इंतजार कराया वो पांच साल के बाद 2014 में पीके लेकर आए फिल्म ने कमाई के मामले में नएकी रितिमान स्थाबित किये फिल्म को खूब सराहा गया